हेलो फ्रेंड्स स्वागत आपका एक बार फिर मेरे यूट्यूब चैनल पर फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे आटे के गुलगिले बिल्कुल सोफ्ट और बहुत टेस्टी सबसे पहले हम एक बड़े पतीले में 500 ग्राम चिनी डाल देंगे और उसी पतीले में आदा लिटर पानी उपर से चिनी में एड़ गर देंगे और चिनी को एक चमच की मदद से पानी में अच्छे से गोल लेगे चिनी हमारी अच्छे से गुल गई है अब हम इसमें आटा एड़ कर देंगे ये मैंने आदा किलो नॉर्मल के हूं का आटा लिया है और अब हम इसको चिनी के पानी में एड़ कर देंगे चमच की मदद से अच्छे से चिनी के पानी में मिला लेंगे देखिए बिल्गुल इस तरीके से हमें गुल्गुले के गोल को बना कर तयार करना है ये गुल्गुले उत्र बारत के राज्यों में तोहारों पर बना जाते हैं ये हमने गोल बना कर तयार कर लिया है अब हम एक कड़ाई लेंगे और गुलगुले बनाने के लिए उसमें देशी घी डाल देंगे अगर आपके पास गी नहीं है तो आप किसी भी प्रकार के तेल का भी इस्तमाल कर सकते हैं गी हमारा अच्छे से गरम हो गया है अब हम थोड़ा थोड़ा गोल लेकर इस प्रकार से गी में छोड़ देंगे और हमारे गुलगुलों को अच्छे से सुनैरा होने तक गी में फ्राई कर लेंगे गुलगुले गी में अच्छे से फ्राई हो गए है अब हम इनको निकाल लेंगे और इसी तरीके से बाकी बचे हुए गोल के भी गुलगुले बना कर हम तैयार कर लेंगे देखिए दोस्तों कितने अच्छे और सोफ्ट गुलगुले बना कर तैयार हुए है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी बने है अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें